प्यारे बच्चों, आज हम लोग हिंदी में अच्छी परी का अभ्यास दो, तीन और चार देखने जा रहे हैं, अर्थात पढ़ने जा रहे हैं। कल आप लोगों को ये अच्छी परी में से अभ्यास एक दिए थे बनाने के लिए, बहुत सारे बच्चे बना करके भेजे, उससे लगता है कि आप लोगों को याद हो गया आंसर और आप लोग कहानी समझ गए। अब टू, नीचे दिए वाक्यों के लिए सही क्रम संख्या लिखिए। इसमें क्या करना है बच्चों, चार वाक्य दिया हुआ है, क ख ग घ। ये लेसन के अनुसार कोई पहले दे दिया है, कोई पीछे दे दिया है, ये सही क्रम में नहीं है और हमें चारों वाक्यों को पढ़ लेना है। उसके बाद उसको क्रमबद्ध तरीके से वन टू थ्री फोर लिखना है। जो पहले आता है उसमें वन लिखना है, जो सेकंड में उसमें टू लिखना है, और जो तीसरे में आता है उसमें थ्री लिखना है, और जो चौथे में आता है उसमें चार लिखना है। तो पहले हम सारे वाक्यों को पढ़ते हैं। का, नीलू ने फूल की तीसरी पंखुड़ी तोड़ी। ख, नीलू ने फूल की पहली पंखुड़ी तोड़ी। ग, एक परी नीलू के सामने आ गई। घ, नीलू ने फूल की दूसरी पंखुड़ी तोड़ी। ये तो हम लोग पढ़ लिए बच्चों। अब हम लोग को देखना है कि वाक्य में, लेसन में कौन वाक्य पहले आता था। लेसन में सबसे पहले ये वाक्य आया है, एक परी नीलू के सामने आ गई। लेसन में नीलू जब एक फूल को छूती है, बस एक परी नीलू के सामने आ जाती है। तो यही वाक्य पहले होगा वन। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, ये तो नहीं होगा नीलू की फूल की तीसरी पंखुड़ी तोड़ी, नीलू ने फूल की तीसरी पंखुड़ी तोड़ी तो नहीं होगा, नीलू ने फूल की पहली पंखुड़ी तोड़ी, तो ये सेकंड वाक्य होगा। और उसके बाद घ, नीलू ने फूल की दूसरी पंखुड़ी तोड़ी, ये तीसरा होगा, क्योंकि पहली पंखुड़ी तो वो दूसरे लाइन में तोड़ चुकी थी, तो ये दूसरी पंखुड़ी तोड़ी। अब फर्स्ट लाइन देखते हैं। क, नीलू ने फूल की तीसरी पंखुड़ी तोड़ी, ये फोर्थ हो जाएगा। तो एक्सरसाइज टू हो गया। इसी तरह हम लोगों को बनाना है। अब थर्ड, दिए गए वाक्यों के लिए हाँ या नहीं लिखिए। नीचे जो वाक्य दिए हुए हैं उसके लिए हाँ या नहीं लिखना है। क, फूल को छूते ही फूल खिल गया।
फूल को छूते ही फूल खिल गया। क्या यह सही है? नहीं, ये गलत है। तो यहाँ पे हम लोग नहीं लिखेंगे। ख, नीलू को फूल देकर परी गायब हो गई। क्या यह सही है? हाँ, ये सही है। तो यहाँ हाँ लिखेंगे। उसके बाद ग, कमरे में खिलौने भरने के बाद नीलू आराम से सांस ले पा रही थी। नहीं, ये गलत है। यहाँ पर हम लोग नहीं लिखेंगे। नीलू सांस नहीं ले पा रही थी। उसके बाद घ, पार्क में अमित बैसाखियों के सहारे आ रहा था। पार्क में अमित नहीं था, वो राजू था जो बैसाखियों के सहारे आ रहा था। ये भी नहीं होगा। उसके बाद अंग, राजू को दौड़ता देखकर नीलू को बहुत अच्छा लगा। हाँ, ये करेक्ट है। राजू को दौड़ता हुआ देखकर नीलू को बहुत अच्छा लगा, इसलिए हम लोग हाँ लिखेंगे। तो समझ में आ गया बच्चों। अब चौथा क्या है? चौथा है, यदि आपको जादू का फूल मिल जाए तो आप उससे क्या-क्या मांगोगे, कक्षा में बताइए। अगर आपको जादू का फूल मिल गया बच्चों तो आप उससे क्या-क्या मांगोगे, ये घर में अपने माता-पिता को सुनाना। कक्षा तो अभी बंद है, स्कूल तो अभी आ नहीं रहे हो, इसलिए अगर वैसा फूल मिल गया तो तुम उसे क्या-क्या करोगे, ये अपनी मम्मी को सुनाना। ठीक है, यही आपका होमवर्क है। दूसरा और तीसरा को बना करके भेजिएगा, कोई परेशानी होने से पूछिएगा। धन्यवाद।